Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. So friends, आज हम बात करने वाले हैं UP NHM CHO भर्ती 2023 के बारे में। तो सीएचओ ऑफिसर और सीसीएचएन की जो नई भर्ती 2023 है उसकी अपडेट जो है जल्द ही यहाँ पर आपको देखने को मिलने वाली है। तो कब तक आएंगी ये सीसीएचएन और सीसीएचओ की वैकेंसी यूपी में और कितने पद लगभग यहाँ पे निकाले जाएंगे, कब तक आ जाएगी ये भर्ती और क्या जीएनएम वाले अप्लाई कर सकते हैं या नहीं कर सकते, इसके बारे में डिटेल से हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें और अगर अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं या फिर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल के आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फ्रेंड्स चलते हैं अपडेट पर। तो इसके लिए सबसे पहले हम आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर लेके चलेंगे, वहां से हम आपको बताएंगे कब ये पहले, इससे पहले जब भर्ती जारी की गई थी तो कब ये भर्ती निकाली गई थी और अभी जो नई भर्ती आ रहे आने वाली है इस साल वो कब आने वाली है, कब तक आ जाएगी, इसकी इन्फॉर्मेशन वहीं से आपको हम प्रोवाइड करेंगे। तो चलते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर। सो फ्रेंड्स, हम UP NHM के ऑफिशियल वेबसाइट पर आ गए हैं। ऊपर आप इसकी वेबसाइट देख सकते हैं, U P N R H M dot G O V dot in, ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है। National health mission, department of health and family welfare, government of UP, ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट ऊपर दी गई है। तो इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुके हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं रिक्रूटमेंट ऑब्लिक कैरियर के ऑप्शन में हम यहाँ पर आ चुके हैं। रिक्रूटमेंट ऑब्लिक कैरियर का जो ऑप्शन है यहाँ पर हम पहुँच चुके हैं। अब यहाँ से हम आपको पूरी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करेंगे। तो यहाँ पर आपको पूरी जानकारी मिलने वाली है। तो आपको सबसे पहले बता दें यहाँ पे सीसीएचएन और सीएचओ दोनों की वैकेंसी आपको इस साल देखने को फिर से मिलेंगी। तो इसमें करीब करीब मैं आपको बता दूं कि पाँच से छः हज़ार पद दोनों वैकेंसियों में रहने वाले हैं, इससे कम पद तो नहीं आएंगे। तो पाँच से छः हज़ार वैकेंसी इस बार सीएचओ और सीसीएचएन की फिर आपको देखने को मिले और ये वैकेंसी पाँच से दस हज़ार के बीच में आएगी, ये कंफर्म है। तो दोनों पद जो ये सीसीएचएन के बैच होगा और जो सीएचओ की वैकेंसी होगी, इन दोनों को मिला के पाँच से दस हज़ार के बीच में वैकेंसी इस बार रहने वाली है। तो बहुत ही बड़ी संख्या में यहाँ पे भर्ती ये होगी और इसके लिए जो भी कैंडिडेट्स तैयारी कर रहे हैं वो अपनी तैयारी करते रहें। और यहाँ पर आपको बता दें कि जो सीएचओ की भर्ती होगी वो आपकी मेरिट बेस पे होगी, ये आपको सबसे पहले कंफर्म कर दें, ये मेरिट बेस पे रहेगी। और जो सीसीएचएन का होगा उसमें आपका एग्ज़ाम लिया जाएगा, उसके बाद आपको जो है आगे की प्रक्रिया पूरी कराई जाएगी, उसमें उसके बाद आपकी posting as a C H O होगी। तो ये दोनों भर्तियां यहाँ पर जो आएंगी इसमें लगभग लगभग दस हज़ार के आसपास, यानी कि पाँच से दस हज़ार के बीच में आपकी वैकेंसी रहेंगी। तो इसके लिए जो भी तैयारी कर रहे हैं वो अच्छे से तैयारी करते रहें। तो यहाँ पे ये वैकेंसी कब तक आएंगी, इसके लिए सबसे पहले आपको हम इसकी पुरानी जो नोटिफिकेशन है उसकी तरफ लेके चलते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हम आप बात करते हैं सी एच एन की, जो सी सी एच एन की जो वैकेंसी आएगी वो कब तक आ सकती है। तो इसके बारे में अगर हम बात करें तो यहाँ पर एक वैकेंसी जो पहले जारी की गई थी पिछले साल, आप देख सकते हैं ये वाली वैकेंसी, इसका रिक्रूटमेंट नंबर यहाँ पे दिया गया है। आप देख सकते हैं H R oblique C H O दो हज़ार बाईस तेईस oblique two five seven one, ये जो वैकेंसी जारी की गई थी आप देख सकते हैं recruitment of community health officer C H O under national health mission Uttar Pradesh. तो ये जो वैकेंसी जारी की गई सी सी एच एन की वैकेंसी यहाँ पर आप सभी लोग अभी ये देखने को मिलेगी। इसकी नोटिफिकेशन यहाँ से आप देख सकते हैं। ये जो नोटिफिकेशन जारी की गई थी बीस जुलाई से यहाँ पे आवेदन आप लोगों से मांगे गए थे। बीस जुलाई दो हज़ार बाईस से नौ अगस्त दो हज़ार बाईस के मध्य में यहाँ पर आप लोगों से आवेदन लिए गए थे। तब से अभी तक यहाँ पर कोई वैकेंसी नहीं निकाली गई। अब यहाँ पे जो इसकी वैकेंसी आएगी ये सी सी एच एन वाली, इसके अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो आपकी वैकेंसी जुलाई में ही यहाँ पर आ जाएगी, जुलाई के फर्स्ट वीक में या फिर जून लास्ट तक आपकी नोटिफिकेशन आपको देखने को मिल जाएगी। जून अगर जुलाई में वैकेंसी फाइनल आ जा आ रही है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बीस जुलाई से ये फॉर्म स्टार्ट हुआ था, इसका मतलब जून में नोटिफिकेशन आ जाएगी। तो जून में आपकी सी सी एच एन की वैकेंसी आने की पूरी संभावना है और जुलाई में ही आपका आवेदन फिर से लिया जाएगा। अब इसकी डिटेल एडवर्टीजमेंट अगर एडवर्टीजमेंट अगर हम यहाँ से डाउनलोड करें तो यहाँ से आप देख सकते हैं ये नोटिफिकेशन यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें आप देख सकते हैं इस ऊपर साफ साफ लिखा हुआ है community health officer C H O through four month certificate training in community health for nurses C C H N for दो हज़ार बाईस तेईस session national health mission Uttar Pradesh. अब यहाँ से ये क्लियर हो गया कि जो गाइडलाइंस जारी की गई थी कि जो सी एच ओ की वैकेंसी थी सी सी एच एन बैच दो हज़ार बाईस तेईस के लिए, उसकी नोटिफिकेशन यहाँ पर है। और ये देख सकते हैं उन्नीस सात दो हज़ार बाईस को यहाँ पे नोटिफिकेशन यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पे आ गई थी और ये एडवर्टीजमेंट नंबर, इसका रेफरेंस नंबर यहाँ पे दिया गया था। तो इस जो सी सी एच एन की वैकेंसी होती है सी सी एच एन बैच की, इसमें आपका फोर मंथ का ट्रेनिंग प्रोग्राम होता है। कम्युनिटी यहाँ पे देख सकते हैं कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर की जो पोस्ट होती है कम्युनिटी हेल्थ फॉर नर्सेज का जो आपका ट्रेनिंग होता है certificate in community health for nurses का, वो चार मंथ का होता है। चार मंथ का आपका जो एग्जाम होगा, पहले आपका उसके बाद आपका एग्ज़ाम लिया जाएगा। तो जब आप एग्ज़ाम क्वालिफाई करेंगे तो आपको एज ए सी एच ओ वहाँ पर पोस्टिंग दी जाएगी। और इसके अलावा जो सी एच ओ की वैकेंसी होगी डायरेक्ट उस वो आपकी मेरिट बेस पे रहेगी और ये आपका एग्ज़ाम इसमें लिया जाएगा। तो सी सी एच एन का जो होगा ये आपका जो है एग्ज़ाम के बेस पे कराया जाएगा। तो ये आप यहाँ पे देख सकते हैं, इसमें पिछले बार जो वैकेंसी जारी की गई थी आप देख सकते हैं टोटल पचपन सौ पाँच वैकेंसी यहाँ पे जारी की गई थी। तो पचपन सौ पाँच वैकेंसी के लिए नोटिफिकेशन पिछले साल यहाँ पे जारी हुई थी सी सी एच एन बैच के लिए, तो यहाँ बाईस तेईस के लिए। तो ऐसे में इस बार भी कम से कम इतनी ही वैकेंसी सी सी एच एन बैच में सी सी एच एन के लिए आएंगी। और जो भी कैंडिडेट्स तैयारी कर रहे हैं अच्छे से तैयारी करते रहें, क्योंकि इस बार भी पेपर बहुत ही अच्छा आया था, काफ़ी लोगों ने बहुत ही अच्छा स्कोर भी किया है और अच्छे स्कोर के साथ इस बार उनका सिलेक्शन भी हो रहा है। तो ऐसे में यहाँ पर ये जो वैकेंसी आई थी आप देख सकते हैं जुलाई में जारी की गई थी और इसके लिए आप देख सकते हैं 20 जुलाई से आपसे एप्लीकेशन मांगे गए थे और 9 अगस्त तक आप लोग एप्लीकेशन यहाँ पर सबमिट कर सकते थे। अब इसके बाद यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दी गई थी। आप देख सकते हैं इस बार जो यहाँ पे वैकेंसी आएंगी उसमें आपका कोविड का भी जुड़ेगा, तो कोविड का भी यहाँ पे मार्क्स भी जुड़ेंगे। तो आप देख सकते हैं दिया हुआ है five percent marks with complex with six month cumulative active engagement रहेगा, दस परसेंट मार्क्स आपके completed one year cumulative and active engagement रहेगा, पंद्रह परसेंट मार्क्स हुआ completed one year and six month cumulative of active engagement. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मार्क्स का जो बाइफर्केशन होगा वो कैसे होगा, इसकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दी गई है। और मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स जो रहेगा आपका सीबीटी में, आप वो भी यहाँ पे देख सकते हैं। सीबीटी में जनरल और, और ईडब्ल्यूएस के लिए तैंतीस परसेंट मार्क, यानी कि आउट ऑफ हंड्रेड में तैंतीस मार्क्स आपके होंगे तब आप क्वालिफाई करेंगे। सिलेक्शन नहीं कह सकते उसको, केवल क्वालिफाइंग रहेगा वो। ओबीसी के लिए थर्टी परसेंट मार्क्स और एससी एसटी और पीडब्ल्यूडी के लिए ट्वेंटी फोर परसेंट मार्क्स यहाँ पर क्वालिफाइंग रहेंगे। तो ये सिर्फ क्वालिफाइंग मार्क्स रहेगा आपका सीबीटी बेस्ड जो एग्जाम होगा उसमें। तो सीबीटी बेस्ड एग्जाम में आपका ये क्वालिफाइंग रहेगा। सिलेक्शन के लिए आपको अच्छे खासे मार्क्स आपको लाने पड़ेंगे। अगर आप सेवेंटी प्लस स्कोर करते हैं तो आपका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। और अगर आप कोविड एक्सपीरियंस अपलोड करते हैं प्रिस्क्राइब फॉर्मेट पे तो आपका जो है वो उसके नंबर भी यहाँ पे ऐड किए जाएंगे। यहाँ पर पहले ही आपको मैं यहाँ से क्लियर कर देता हूँ। इसके बाद यहाँ पे मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वगैरह देख सकते हैं, वो सब सभी लोग देख सकते हैं। तो जो सी सी एच एन की बैच होगा इसमें आप देख सकते हैं कौन कौन अप्लाई कर सकता है, जनरल नर्सिंग मिडवाइफरी जी एन एम और बी एस सी नर्सिंग और पी बी बी एस सी यानी कैंडिडेट। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, जो थंबनेल में मैंने आपको लिखा था क्या जी एन एम वाले अप्लाई कर सकते हैं, तो जी एन एम वाले अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन किस पोस्ट के लिए, सी सी एच एन का जो पोस्ट होगी सी सी एच एन वाला, इस ये जो वैकेंसी आएगी इसमें G N M candidates apply कर पाएंगे। सी एच ओ में डायरेक्ट जो है मेरिट बेस पे होगा तो उसमें आप जी एन एम वाले अप्लाई नहीं कर पाएंगे। और जो सी सी एच एन की जो वैकेंसी आएगी ये इसमें आप डायरेक्टली जो सॉरी जी एन एम वाले कैंडिडेट्स भी अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी वगैरह का यहाँ पे प्रोसेस आपको बता दिया गया है, कितना रहेगा, एप्लीकेशन फॉर्म क्या रहे का प्रोसेस दिया गया है आपका। यहाँ पे किसी प्रकार की कोई आपकी आपसे एप्लीकेशन फ़ीस नहीं ली जाती है। ये सारी चीज़ें यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। सिलेबस भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। सिलेबस एज it is यही सिलेबस यहाँ इस बार भी रहेगा, हर बार सिलेबस वही रहेगा। पेपर फर्स्ट में क्या आएगा और पेपर सेकंड में क्या पूछा जाएगा आप सभी लोग इसमें देख सकते हैं। सेम सिलेबस रहेगा, इसी के अकॉर्डिंग आप तैयारी अभी से करते रहें और जैसे वैकेंसी आए अप्लाई करें और अच्छे स्कोर के साथ क्वालिफाई भी करें। तो ये तो हो गई सी सी एच एन की जो वैकेंसी आएगी आपकी, वो कब तक आने की उम्मीद है, जून के लास्ट तक आपकी नोटिफिकेशन आने की उम्मीद है और जुलाई में आपकी वैकेंसी यहाँ पर आ जानी चाहिए। दो हज़ार तेईस की ये सी सी एच एन की ज़बरदस्त भर्ती यहाँ पर आएगी। अब हम बात करते हैं सी सी एच ओ की वैकेंसी कब तक आएगी।
तो इसके लिए हम पुनः ऑफिशियल वेबसाइट पे आ गए हैं। तो इससे पहले यहाँ पे अभी जल्द ही जो नोटिफिकेशन एक जारी की गई थी, आप देख सकते हैं ये रेफरेंस नंबर यहाँ पे दिया गया five nine three S P M U N H M H R appointment दो हज़ार बाईस तेईस नोटिफिकेशन नंबर यहाँ पे दिया गया है। और आप देख सकते हैं चार हज़ार जो सी एच ओ की वैकेंसी जारी की गई थी उसकी नोटिफिकेशन यहाँ पे देख सकते थे, दिसंबर में जारी की गई थी। तो इसकी नोटिफिकेशन यहाँ से हम डाउनलोड कर लेते हैं। सबसे पहले नोटिफिकेशन को यहाँ से डाउनलोड करना है। आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन यहाँ पे डाउनलोड हो गई है। और टोटल कितनी वैकेंसी निकाली गई थी आप देख सकते हैं चार हज़ार वैकेंसी यहाँ पे टोटल निकाली गई थी। आप देख सकते हैं सी एच ओ की जो वैकेंसी थी यहाँ पर आप देख सकते हैं इंटीग्रेटेड को सी एच ओ की जो डायरेक्ट वैकेंसी थी जिसमें कि आपके मेरिट बेस पे यहाँ पे सिलेक्शन होना था, तो यहाँ पे टोटल चार हज़ार वैकेंसी निकाली गई थी। तो इस तरह से इस बार भी कम से कम इतनी वैकेंसी तो आनी आनी ही है। हो सकता है इसमें और बढ़ के आए तो पाँच हज़ार वैकेंसी। तो टोटल मैंने जब आपको बताया कि पाँच से दस हज़ार के बीच में तो आपकी वैकेंसी टोटल दस हज़ार के आसपास यहाँ पे रहने वाली है। तो दस हज़ार के आसपास वैकेंसी यहाँ पे रहने वाली, बाकी सेम चीज़ें वही रहेंगी। अच्छा, एक चीज़ और यहाँ पे आपको कंफर्म कर दें कि जो भी कैंडिडेट्स इन वैकेंसीज के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उनके लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ पे पॉइंट दिया गया है कि जो भी कैंडिडेट्स हैं वो अपना जो आपका यहाँ पे देख सकते हैं, चाहे ओबीसी हो चाहे ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स हो, प्रिस्क्राइब फॉर्मेट पर जो इनका कास्ट सर्टिफिकेट वगैरह जो भी बनेगा या जो भी बनना है आपका, जितने भी सर्टिफिकेट हैं वो एक अप्रैल 2022 के बाद का होना चाहिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक अप्रैल 2022 के बाद का यहाँ पर मांगा गया था। तो इस बार यहाँ पे जो डेट होगी वो आपकी एक अप्रैल 2023 हो जाएगी, यानी कि एक अप्रैल 2023 के बाद का बना होना चाहिए। यानी कि जैसे अभी आपका मार्च चल रहा है, अप्रैल जैसे ही चालू हो तो आप अपना ई चाहे ओबीसी कैंडिडेट्स हो चाहे ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स अपना या एस सी एस टी हो, अपना जो है S C S T candidates हो या ओबीसी हो या ईडब्ल्यूएस हो, ये सभी कैंडिडेट्स अपना कास्ट सर्टिफिकेट या जो भी है वो आपका एक अप्रैल 2023 के बाद से बनवा लें। यानी कि अभी जब अप्रैल लागू होगा तो उसके बाद अपना ये सर्टिफिकेट बनवा के रख लें, क्योंकि यही आपका आगे लगने वाला। इस जो ये जो वैकेंसी आएगी इसमें आप साफ साफ देख सकते हैं बीएससी और पीबीबीएससी वाले ही अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि ये डायरेक्ट मेरिट बेस पे वैकेंसी होगी और इसमें जीएनएम वाले कैंडिडेट्स अप्लाई नहीं कर पाएंगे। तो जीएनएम वाले कैंडिडेट सीसीएचएन बैच में अप्लाई करेंगे, जो सीसीएचएन की वैकेंसी आएगी सीएचओ में बीएससी और पीबीबीएससी वाले अप्लाई कर पाएंगे। और ये वैकेंसी आपकी दिसंबर में जारी की गई थी, तो इसी के आसपास ये वैकेंसी फिर आएगी। नवंबर या दिसंबर में आपकी वैकेंसी यहाँ पे आ जाएगी और इसमें भी कोविड मार्क्स आपके जुड़ेंगे। सारी चीज़ें यहाँ पे आप देख सकते हैं, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वगैरह सारी चीज़ें सेम रहेगा। बाकी बस केवल आपका मेरिट के बेस पे यहाँ पे रहेगा और इन जो है आपका मेरिट के बेस पे जो सिलेक्शन होगा इसमें केवल बीएससी और पीबीबीएससी वाले अप्लाई कर सकते हैं, जीएनएम वाले अप्लाई नहीं कर सकते। एप्लीकेशन फ़ीस इसमें भी किसी प्रकार की कोई नहीं है। ये सारी चीज़ें यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं। बाकी इसमें एग्ज़ाम का प्रोसेस नहीं, कोई एग्ज़ाम नहीं कराया जाएगा आपका। और यहाँ पर आपको फॉर्मेट भी दिया गया ओबीसी जो है का जो कास्ट सर्टिफिकेट बनेगा उसके लिए फॉर्मेट यहाँ पे दिया गया है। और इसी तरह से ई डब्ल्यू एस का फॉर्मेट भी यहाँ पे दिया गया है, आप सभी लोग देख सकते हैं। ये सारी चीज़ें आपके पास होनी चाहिए और ये वैकेंसी कितनी कहाँ पे किस डिस्ट्रिक्ट में आएंगी इसकी इन्फॉर्मेशन भी आपको उसमें मिल जाएगी। तो इस तरह से अगर देखा जाए तो टोटल यहाँ पर आपके पास इस साल जो है करीब करीब दस हज़ार वैकेंसी जो है टेन थाउजेंड वैकेंसी आपकी देखने को मिलेंगी सी एच ओ और सी सी एच एन को मिलाकर। तो सी एच ओ और सी सी एच एन को मिलाकर टोटल दस हज़ार वैकेंसी यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगी। और ये वैकेंसी आपकी जुलाई से लेकर आपकी दिसंबर के बीच में दोनों वैकेंसी आपकी आ जाएंगी। तो जो भी कैंडिडेट सी सी एच एन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं और तैयारी कर रहे हैं वो अपनी तैयारी जोर से से स्टार्ट कर दें। बहुत ही जल्द नोटिफिकेशन आप सभी को देखने को मिल सकती है। तो फ्रेंड्स, ये पूरी अपडेट मैंने यहाँ पर आपके साथ शेयर कर दी है। I hope ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।